Shah Rukh Khan के सुपुत्र यानी कि Aaryan Khan का एक ब्रांड है Dyavol, और वो स्ट्रीट वेयर भी बनाता है और शायद जिन भी बनाता है, वोडका भी बनाता है, इस तरीके की चीज़ें वो बनाता है। विस्की विस्की के अंदर भी शायद वो लोग उतर रहे हैं। तो it's it's a luxury brand. हम लोग ज़रा आपस में थोड़ा सा मेरे ख्याल से अफोर्ड नहीं कर पाएंगे उसको। एक आधी बार किसी ने ले लिया तो ले लिया, one such brand to carry और टू ड्रिंक समटाइम्स, कोई कोई ओकेजन हुआ तो। अब एक कोलैबोरेटिव वीडियो आया है जिसके अंदर आज डॉट डॉटर्स डे बोल रहा हूँ, वुमेंस डे, क्यों डॉटर्स डे तो ऑलमोस्ट उसके लिए हो गया Shah Rukh Khan के लिए, क्योंकि वो आ, अपनी बेटी के साथ इस ऐड के अंदर आए हैं। तो वो कुछ मुक्का वुक्का मारते हैं जिससे एक रेड स्प्लैश सा निकलता है जो इनिशियली ब्लड जैसा लगता है, लेकिन वो उससे एक्स का मार्क बन जाता है। एक्स का मार्क जो है वो ब्रांड मार्क है Dyavol का, और कहीं ना कहीं उसी के मार्क से उसकी पहचान बनी है। फिर एंट्री होती है suhana Khan की, और वो एक मैजिक वॉन्ड से एक छड़ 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 करती है और एक मिकी माउस का आइकन बन जाता है। और उसके बाद आ, ऐसा बोला जाता है कि भाई दो ब्रांड्स जो हैं कोलैबोरेट कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्या होगा इससे, और इस ऐड का मतलब क्या था, मुक्के का मतलब क्या था, वो ब्लड स्प्लैश या रेड का क्या स्प्लैश का क्या मतलब था, और ये मैजिक वॉन्ड का क्या मतलब था, मुझे ज़्यादा समझ में नहीं आया। बट एक बात फॉर श्योर है, काफ़ी ज़्यादा स्टाइलाइज्ड ब्रांड है। जिस तरीके की इसकी प्रेजेंटेशन है, कलर ग्रेडिंग है, वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। मैं तो बोलूँगा सुपर डुपर प्रीमियम ही है, लग्जरी साइड पे ही जाती है वैसे तो। और काफ़ी ज़्यादा इसकी मैंने एडवर्टाइजमेंट जितनी भी देखी है, स्टिल्स भी देखे हैं और जितने मैंने इसके पोस्टर्स भी देखे हैं, नेक्स्ट लेवल का, मतलब जेन्युइनली नेक्स्ट लेवल का प्रीमियम फोटोग्राफी भी है और बिल्कुल लग्जरी मार्केटिंग का एपिटोम है। अब लेकिन ये जो ऐड है ये जेन्युइनली मुझे खास कुछ समझ में आई नहीं कि मुक्का मार के जो स्प्लैश हुआ, फिर उसके बाद मैजिक वॉन्ड से एक और आ गया, अब कोलैबोरेशन होगा। Even as a teaser, because I understand there is a part two also, but even as a teaser what are they teasing on and why this thing, तो मुझे कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आया। और जो कट्स हैं वो भी थोड़े अजीब हैं। मुक्का मारते ही स्प्लैश हुआ, हाथ झटका, थोड़ा और इधर उधर रंग बिखरा और अचानक से फिर एक्स बन गया, तो वो थोड़ा सा अजीब है समझने के अंदर। किसी को समझ में आई है स्टोरी लाइन तो सभ्यता के दायरे के अंदर ज़रा समझाओ कि ये क्या हुआ क्या है इसके अंदर। मेरे तो पल्ले ज़्यादा बात पड़ी नहीं है वाली। यूजली मैं काफ़ी शार्प माइंड का हूँ, मुझे समझ में आ जाता है कि क्या हुआ, बट ये वाला समझ में आया नहीं कि क्या हुआ। <laughs> ठीक है, बाकी प्रीमियमनेस का क्वेश्चन तो बहुत हाई है। Bye bye.